हेलो बरीवान, बिलकम बेग, कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं, आप लोग बहुत अच्छे होंगे आज में playlist बना दे रहा हूं, और इस lecture के description में आपको link भी दे दूँगा, previous सभी की सभी lectures को देख करके, previous सभी concept को आप लोग clear कर लिए, क्योंकि dear friends, अब आज का ये lecture, इसके बाद एक lecture और मैं आपको provide कराऊंगा, इस chapter की exercise के solution के भिहाब पर, अगर आपने complete lecture को देख लिया, previous वाला और ये दोनों, देन आपको इस chapter में कहीं कोई problem नहीं होगी, तो dear friends, आई आज का lecture हम start करते हैं, और देखते हैं कि हमारा आज का first question क्या है, आपके सामने लिखा हुआ है, बोर्ड पे dear friends, ये question बहुत ही जादा important है, क्योंकि इसी question की तरह, कई सारे questions आपकी book में दिये होगी, आपके पास किसी भी writer की book होगी, सब में इस तरह की question जरूर से जरूर होगी, आई ये देखिए इस तरह की question को हम लोग कैसे solve करते हैं, धान रखिएगा dear friends, कई सारे question, कई सारे type के हम आपके साथ discuss करेंगे, साथी साथ उसके बिहाब पर कुछ question भी मैं आपको provide कराऊ जो आपको solve करना होगा, और solve करके comment section में आगर के मुझे बताना होगा, dear friends, आई ये देखते हैं, हमारा question है, आपर कहरा सिद्ध की दिये की, proof करना है, 10 in over 1 by 3 plus 10 in over 1 by 5 plus 10 in over 1 by 7 plus 10 in over 1 by 8 is equal to pi by 4, माने 45 degree के बराबर हम ये proof करके दिखाना है, देखिए dear friends, इस तरीके से 10 वाले question में हमेशा pi by 4 अक्सर proof करने की आता है, कभी-कभी ऐसे 4 terms given होते हैं, कभी-कभी 3 terms given होते हैं, तो उसको हम लोग कैसे solve करते हैं, सबसे पहला काम dear friends, वही हम लोग करेंगे, इसका left hand side ले लेंगे, left hand side dear friends कितना है, 10 in over 1 by 3 plus 10 in over 1 by 5, dear friends lecture ये आज़का बहुत ही ज्यादा important होने इसलिए कहीं पर भी skip नहीं करेंगे, ध्यान से आप लोग सभी question को जरूर से जरूर समझ लें, क्योंकि जो भी question मैं discuss करने वाला हूँ, इसमें से कोई भी question आपके exam में पूछा जा सकता है, so lecture बेहरी important है, dear friends, plus 10 in over 1 by 8 यहाँ पर लिखा हुआ है, अब आपको सोचना है, कि sir यहाँ पर कौन सा formula हम apply कर सकते हैं, dear friends, यहाँ पर इसको इसको साथ ले लिए और इसको इसको साथ ले लिए, या अगर आपको यह बड़े दिख रहे हैं, तो छोटे छोटे वाले को आपस में combine करके तब लगा लिजे, बट कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पर जो formula ल minus y के, यह जो formula आपको दिखाया गया था, जो 10 a plus b के formula का use करके derive कराया गया था आप लोगों को, उसी का use करेंगे यहाँ पर, आसानी से आपका question solve होगा, देखेगा, dear students, इन दोनों में अलग लगाएंगे formula, और इन दोनों में हम अलग से formula लगाएंगे, वही वाला, तो क्या होगा, dear students, देखेगा, time inverse 1 by 3 हो जाएगा, plus में 1 by 5 हो जाएगा, upon में 1 minus 1 by 3 into medium distance 1 by 5 हो जाएगा, समझ आ रहा है, और उसके बाद इन दोनों में अलग से लगाएंगे तो हो जाएगा, time inverse 1 by 7 plus 1 by 8 हो जाएगा, upon में 1 minus 1 by 7 into medium distance 1 by 8 हो जाएगा, सही है, solve करते चलेंगे, this is equal to time inverse लोगे 5, 1, 5, 5, 3, 8 हो जाएगा, 8, upon में 1 minus 1 by 5, 15 हो जाएगा, सही है, यहां पर देखेए, 15 एक कम 15 में से एक गाएगा, कितना बचेगा, 13, 13 बटे बच्चों कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा, यहां पर, ठीके, ठीके, पांत यहीं 15 में से एक गया, 14 आएगा, यहां पर 13 लिख दिया है, ठीके, लोगे 5, 15, 15, 15 में से 14 बच्चों कितना हो जाएगा, प्लस यहां कितना हो जाएगा, तैन इन वर, ठीके, 8, 7, 15 होता है, 15 बटे, 8, 7, 56 यहां पर हम लिख देते हैं, और 8, 7, 7 में से गटे का डियो से कितना बचेगा, यहां पर, 55 और बटे में कितना सर हो गया, 56, अब देखें, यहां पर यह 15 से 15 कट रहा है, यहां पर यह 56 से 56 कट रहा है, देख रहे हैं, आपको मिलेगा, यहां पर यहां पर यह से कितना, 10, 9, 8, 14 मिलेगा, प्लस, 10, 9, 15 बटे मिल जाएगा, इसको थोड़ा सा सिंप्लिफाई कर लेते हैं, 5 से कट यह दियास्ट्रेंट्स किससे कटेगा दो से दो चवकाट दो सते चवदा कहने का मतलब यहां से मिल जाएगा टैन इनवर 4 by 7 प्लस टैन इनवर 3 by 11 ठीक है अब फिर से यहां पर टैन इनवर इनटू में हो जाएगा डियोस्ट्रेंट्स 3 by 11 ठीक है ना सिंप्लिफाई करते हैं क्या मिलेगा देखते हैं डियोस्ट्रेंट्स हम लोग यहां पर साल्प करेंगे तो आपको मिलेगा टैन इनवर देखें 11444 यहां पर हो जाएगा और सात्री का 21 बच्चों यहां पर हो जा हो जाएगा दिस इक्वल्ट्स टीनीन वर देखें चार एक पांच हो गया और चार दोचे माने 65 हो गया यहां पर पी जब माइनस करेंगे तो बच्चों आपको 65 ही मिलेग दोनों हो जाएगे बच्चों कितना इन इनवर वन जिसको हम कैसे लिखेंगे टैन इन इनवर 1 मिन तो आपने देखा होगा कि अगर आपको ये फार्मला पता है तो ये कुश्चन आपके लिए बहुत ही जादा आसान हो जाएगा और इसको आप लोग आसान इसे साल कर पाएंगे ये स्ट्रेंट्स लेक्चर को पास करके आप इस कुश्चन को नोट कर लिए दन हम आपको नेक्स कुश्चन के बारे में डिसकस करके दिखाते हैं अगले टाइप का कुश्चन किस तरीके से इस सेप्टर के भिहाब पर आप लोग उसे पूचा जाएगा इस तरह के कई सारे कुश्चन्स आप लोग के एक्जाम में आते हैं तो सब में ही logic लगेँगा डिसेंट्स आपको 10 in over x plus 10 in over y 10 in over x minus 10 in over y सारे formula हम derive करा चुके हैं आशकर करते हैं आप लोग उनका derivation भी देखा होगा और साथी साथ वो सारे फार्मुलिय आपको लाजने भी होंगे योगि तभी dear students ये सारे question आपको समझ में आने वाले है देखिएगा एक question और भी है मैं इसको आप लोगों को देने वाला हूँ आप लोग इसको solve करिएगा और solve करके मुझे बताइगा कि आपका answer आ रहा है कि नहीं dear students देखिए यहाँ पर prove that माने सिद्ध करना है ज्यान दीजेगा prove that अर्था सिद्ध करना है 4, 10 in over ध्यान देना dear students 10 in over 1 by 5 minus 10 in over 1 by 70 plus 10 in over में लिखाए dear students 1 upon 99 equal to यहाँ पर भी 5 by 4 ही prove करना है अभी lecture की starting में ही मैंने आप लोगों से बोला कि जो 10 in over वाले इस तरह की questions आते हैं उसमें maximum में pi by 4 ही prove करना होता है तो dear students देखिए यहाँ पर लगभग उसी की तरह तो आपको दिख रहा है लेकिन यहाँ पर 4 लगा हुआ है बच्चो यहाँ पर क्या लगा हुआ है 4 तो कैसे साल्व करेंगे इसको थोड़ा सा समन्य होगा आपको डियस्टेंट से एक फार्मुला होता है तू टैन इनवर एक्स इस इकल टू टैन इनवर टू एक्स अपान में वन माइनस एक्स स्क्वेर यह वाला फार्मुला यहाँ पर आपको एपलाई करना होगा पहले हम यह जो 4 लिखा हुए बच्चों इसको 2 इंटू में 2 टैन इनवर 1 बाई 5 लिख लेंगे और माइनस में टैन इनवर 1 बाई 70 और प्लस टैन इनवर 1 बाई 99 रहने देंगे और यहाँ पर यह टैन टैन नौर एक्स वाला फार्मण लगाएंगे उसके बाद फिर यह वाला टू अंदर मल्टिपलाई हो जाएगा तो फिर से टू टैन इननवर फार्म लगाएंगे फिर पुराना वाला चंसेप्ट जो मैंने समझाया उसको एपलाई करेंगे 10 नोवर X प्लस 10 नोवर Y यह 10 नोवर X माइस 10 नोवर Y तो आपका यह प्रूफ रऊजाएगा बहुत है और लक्साल लेखा दोंगा और अपको दिखास ऑक्रन के कैसे इसको शाल करना है ठीक current कुछिसन में अगर सही रास्ते पे लोग नहीं चलते हैं ना बहुत ज़्यादा परिशान हो जाते हैं उनको पता इनी चलता है की कुछिसन को कैसे किया जाएं बहुत अच्छा कुछिसन है बहुत बार पूछा भी जा चुका है देखे डियो स्ट्रेंट क्या है तरह सिद्ध कीजिये की question बोल रहा है कि सिद्ध कीजिये की देखो तो क्या सिद्ध करने के लिए कह रहे है सिद्ध कीजिये की means prove that क्या सिद्ध कीजिये cot inverse a b plus 1 upon में a minus b plus cot inverse b c plus 1 upon में b minus c plus cot inverse c a plus 1 upon में c minus a is equal to 0 हमें prove करना है बहुत ही आसान सा question है अगर इस question को सही तरीके से लगाया जाए दो ही तीन line में question साल हो जाता है लेकिन बच्चे गलतियां क्या करते हैं कि इसको cot inverse x plus cot inverse y अगरा लगा करेके इसको expand करने का प्यास करते हैं उस situation में question एक बहुत ही बिराल रूप धारन कर लेता है और कभी कभी साल भी नहीं होता है क्यों कर्कुलेशन बहुत जादा बढ़ जाता है कैसे साल किया जाएगा देखिएगा इसका हम लोग left hand side ले लेंगे सबसे पहले LHS जिसको हम बोलते है cot in over a b plus one upon me a minus b plus cot in over b c plus one upon me b minus c plus cot in over c a plus one upon me c minus e बाद समया रही है अगर आप देखें तो ये direct जो है न cot का formula बना हुआ है लेकिन सपोस कर लिए किसी बच्चे को cot का formula ना याद हो तो उसको ये जरूर पता होगा कि cot in over x जो होता है वो 10 in over one upon x के बच्चों क्या होता है equal होता है जिसको reciprocal relation के नान से जाना जाता है ऐसा हमने आपके साथ discuss किया भी है तो dear strengths हम क्या कर सकते इसको इसको चाहें तो 10 in over a minus b upon one plus a b लिख सकते हैं और plus ऐसे ही इसको हम लोग 10 in over b minus c upon one plus b c लिख सकते हैं ऐसे ही बच्चों इसको हम लोग 10 in over c minus a upon one plus c सकते हैं समझा रहा है अब dear strengths अगर आप ध्यान दो तो आपको पढ़ाया गया है 10 in over x ठीक है 10 in over x minus 10 in over y जो होता है उसकी value होती है 10 in over x minus y अपान में dear strengths कितना x plus y यह होता है 10 in over x minus 10 in over y की value समझा रहा है तो हम लोग यहाँ पर देखें तो यह 10 in over ध्यान दो डियो स्टेंट्स क्या यह 10 in over a minus 10 in over b का ही formula लिखा हुआ है देखिए ध्यान से बिलकुल लिखा हुआ है वैसे ही डियो स्टेंट्स इसको देखेंगे तो यह हमारा 10 in over b minus 10 in over c का formula लिखा हुआ है वैसे डियो स्टेंट्स को देखेंगे यह हमारा 10-C-10-A का फार्मुला लिखा हुआ है अब देखो यह देखिए 10-A से आपका 10-A cancel हो रहा यहां प्लस में है वहां माइनस में यह दोनों इससे हो रहे हैं दोनों इससे cancel हो रहे हैं सारे tons distance क्या हो गए cancel हो गए और equal to 0 आ गया जो की हमारा क्या था राइट हैंड साइड था और यह बहुत ही आसानी से आपका यह कुश्चन आसानी से decisions क्या हो गया प्रूफ हो गया देखिए अगर हम लोग सही रास्ते पे चलते हैं concept को समझ लेते हैं देन कुश्चन को solve करने में कोई problem होती ही नहीं है आई होप आपने इस कुश्चन को समझा होगा फटा फट से आप लोग दियर स्टेंस को note करिए देन हम next question के बारे में discuss करते हैं आज की इस lecture में जो भी question हम आपके साथ discuss कर रहे हैं ब्यारे बच्चों यह सभी के सभी question आप लोगों के लिए बहुत ही जादा important हैं सभी question को खुब अच्छे से note करिए और note करने के पसाथ अगर कहीं कोई doubt है आप लोगोगों तो comment section में मुझसे आप लोग बेहत आसानी से बहुत ही सरल तरीके से आप लोग share कर सकते हैं उसमें कोई समस्या नहीं है आईए dear friends next question हम लोग discuss करते हैं ठीके उसको हम लोग कैसे सालब करेंगे क्या करेंगे यही सारी चीजें हम लोग यहाँ पर discuss कर रहे हैं dear friends काफी अच्छे अच्छे question यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं जो हमें प्रूफ करने हैं और आपकी अगले अच्छा question है और यह question exam में बहुत ही जादा पुछा जाता है और इस question को खुब ध्यान से आप लोग समझे का dear friends देखी question क्या है यहाँ पर बोल रहा है कि यादि ध्यान देना dear friends बहुत अच्छा question है करा यादि कॉस इनवर ध्यान देना बच्चों एकस अपान ए प्लस ध्यान देना dear friends प्लस कॉस इनवर वाई बाई बी लिखा हुआ है कि वैलू अगर अलफा है तो कहरा है सिद्ध कीजिए कि ध्यान देना dear friends क्या सिद्ध करना है में काफी अच्छा question है यह जो हम लोग discuss करने चल रहे हैं करा सिद्ध कीजिए कि हमारे पास होगा x square अपान में a square minus 2xy अपान में a b ठीक है कॉस अलफा प्लस बच्चों लिखा हुआ है y square अपान में b square equal हो जाएगा हमारा sine square alpha के ऐसा हमें प्रूफ करके दिखाना है बहुत ही important question है बहुत ही logical question है देखे ध्यान से क्या है question करा दियो सिद्ध कोस इनुमर एक्स अपान a plus cos y अपान b equal to alpha है तो सिद्ध कीजिए कि x square अपान a square minus 2xy अपान a b cos alpha plus y square अपान b square equal होगा sine square alpha के ऐसा हमें प्रूफ करके दिख cos inverse x upon a plus cos inverse y upon b equal to alpha दिया है एक formula आपको derive कराएगे है डियो सिद्ध करिएगा cos inverse x plus cos inverse y जो की equal होता है cos inverse xy minus में होता है plus के लिए यहाँ one minus x square root में another root में आपका होता है one minus y square आपको याद होगा यही वाला formula यहाँ पर हम लोग apply करने वाले है ठीक है देखिए डियो सिद्ध यह apply करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पर cos inverse xy means x upon a plus into में हो जाएगा बच्चों y upon b minus under root one minus x square upon a square into में one minus y square आपान बच्चों कितना b square हो जाएगा is equal to alpha हो जाएगा केवल और केवल हमने cos inverse x plus cos inverse y वाली सर्व सम्क्याई आप कह सकते हैं formula apply करके हमने यहाँ पर इसको साल्व किया है देखो डियो स्रेंट्स क्या मिलेगा आपको यहाँ पर this implies that xy से multiply got हो जाएगा xy upon a b minus यहाँ थोड़ा सा हम लोग क्या करते ह हैं lc में लेते हैं अभी आप ऐसे ही रहन दीजिए इसको मत करिए ऐसी रहन दीए बच्चों हो जाएगा one minus x square upon में कितना a square into में हो जाएगा बच्चो one minus y square upon में b square equal to उधर चला जाएगा distance यहाँ पर हो जाएगा हमारा cos alpha अब हम क्या करेंगे इस root वाले term को एक तरफ करेंगे बाकी को एक तरफ करेंगे और देखेंगे क्या हमें मिल रहा है this implies that dear students यहाँ हो जाएगा xy upon में a b minus में हो जाएगा cos alpha equal हो जाएगा उधर जाएगा dear students क्या one minus x square upon में a square समझ रहा है into में हो जाएगा dear students one minus y square upon b square अब हमें क्या करना होगा इस square root को हटाना पड़ेगा तो इस square root को हटाने के लिए squaring both sides हम लोग करते हैं दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं यहाँ पर लिखेंगे dear students क्या squaring both sides ध्यान देना squaring both sides अर्था दोनों side का square करेंगे यहाँ हो जाएगा dear students xy upon में ab minus में cos alpha का whole square यहाँ पर जब square लगेगा तो यही root खतम हो जाएगा one minus x square upon a square आएगा into में बच्चों हमारे पास आएगा one minus x square upon में कितना b square हो जाएगा कोई doubt नहीं होगा इसमें आप लोगों को इस तरीके से अब मैं क्या करूँ इसको expand करूँ और यहाँ पर भी इसको मैं multiply करूँ और देखूँ क्या मुझे मिलने वाला है a minus b के whole square की identity लगा करके इसको expand करोगे तो आएगा x square y square upon a square b square plus बच्चों यहाँ आएगा cos square alpha minus 2 minus में यहाँ पर आएगा 2xy upon a b cos alpha जो की कहीं न कहीं हमको result में दिख रहा है so लग रहा है कि आजाएगा 1 ले जाएगे इधर डियो स्क्वाइब करिए 1 minus में हो जाएगा x square यहाँ बच्चों y square था इसको multiply कराएगे तो minus में y square upon b square हो जाएगा minus में x square upon a square हो जाएगा बच्चों plus x square upon a square into y square y square into b square हो जाएगा बच्चों यहाँ पर अब देखिए यह चीच यह और यह डियो स्क्वाइब कैंसिल होता हुआ आपको नजर आ रहा होगा अब देखिए x square upon a square और यह y square upon b square हमें एक तरफ मिलड़ा इसको एक तरफ ले करके चले आते हैं इसको मैं इधर ले करके आऊँगा देखिए हमें क्या मिलेगा x square upon a square यह चीच जो था इसको हमने ट्रांसफर कर लिए इधर ले के चले आए और यह देखिए यहाँ पर minus में क्या बच्चा यहाँ में बच्चों हो जाएगा plus में कितना y square upon में कितना b square equal to यहाँ 1 था अब यह देखिए ध्यान से यह जो हमारा cos square alpha है इसको उधर में ट्रांसफर करूँगा यहाँ हो जाएगा 1 minus में cos square alpha ध्यान देना यहाँ पर बच्चों मिलेगा x square upon a square minus में 2xy x square alpha होता है यहाँ पर आप का जाएगा x square alpha और आप देख पा रहे होंगे कि यही आपको proof करके दिखाना था यही result आपको लाकर के दिखाना था जो कि आ गया तो हम यहाँ पर लिख देंगे hence proved बहुत ही आसान सा question है इस question को बड़ा देख करके ही कई सारे बच्चे एक्जाम में skip कर देते हैं कि इतना बड़ा-बड़ा सा proof करने के लिए देरा है लेकिन आप देखे बहुत ही कम step में बहुत ही सहज और बहुत ही सरल तरीके से मैंने आपको समझाया बस केवल और केवल एक ही identity distance यहां पर यही use हुई है cos in number x plus cos in number y I hope आपको बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही बहुत ही बहतरीन तरीके से यह समझ में आ गया होगा बड़ यह जब हम कोई भी question यहां पर solve कराते हैं तो देखने में बहुत ही आसान लगता है वो बहुत ही चीज़ें आपको पढ़ाई जाएं जो भी चीज़ें आपको समझाई जाएं जो भी चीज़ें आपको सिखाई जाएं उसको आप सीखने के बाद स्वेम से करने का प्रयास जरूर से जरूर करिए क्योंकि जब आप उसको स्वेम से करते हैं तो आपका स्वयम का खुद का लॉजिक बनता है और इस तरह की कुश्चन को साल्व करने में आपको प्रॉब्लम नहीं होती है तो दियर स्टुन्स लेक्चर को पास करके आप लोग इस कुश्चन को नोट कर लिए इसके सल्यूशन को नोट कर लिए देन नेक्स कुश्चन हम आपको साल्व करा दिये जाएंगे अगर आपने भी अपनी बुक की साल्व किया है और कहीं कोई डाउट आपके माइंड में आ रहा है तो आज इंस्टाग्राम पे मेरे पास रात में आप सिंड कर दिएगा जिससे नेक्स लेक्चर को कवर करते समय मैं उस कुश्चन को जर के नाम से ही बना हुआ है उसको भी जाकर कि आप जॉइन कर लिजिए वहां पर नोट्स वगर आपको प्रवाइड हम कराते रहते हैं जिससे आपको बहुत ही ज्यादा बेनिफीट होगा एक कुश्चन आपको टास के फाम में देते हैं जिसको आप लोग करिए गडियो सें इन इन वर फ मेर 4 वाइव देखेगा सइन इन वर 4 वाइव फाइव प्लस 4 वाइव वाइघ वाइव फाइव साइन साइन इन वर ृक्रील 的 को сам इन वर 16ice 95 ठीक है viral24 यह में प्रूप करके दिखाना कैसे करें गया ठीक सैइन वाला हमने नंफिछ नापको शाल गराया है इस क्या करेंगे आप लो इसका लेप्ट हेंड साइड ले लेंगे LHS क्या है LHS साइन इनवर ठीक है 4 by 5 प्लस साइन इनवर 5 by 13 प्लस साइन इनवर 16 by 65 सहीं अब आप क्या करोगे यहां पर आपको एक आपको यहां पर एक ले लिए हैं तो इन दोनों में इसको एप्लाई कर देंगे और यहां लिखेंगे इन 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 इनवर 16 Ben 65 इसको आप लोग ऐसे 4 by 5 इसको solve करोगे तो कितना आएगा अंडरूट 169 माइनस 25 अपान में 13 का स्क्वेर प्लस 5 by 13 होगा डियस्टेंट्स यहाँ पर करोगे तो 25 माइनस में 16 अपान में 5 का स्क्वेर प्लस डियस्टेंट्स यहाँ पर आपके पास हो जाएगा साइन इनवर 16 by 65 समझा रहा है ना डियस्टेंट्स इसको जब आप लोग साल करते हो तो आपको मिलेगा यहाँ पर साइन इनवर ध्यान देना 4 इनटू 69 माइनस 25 144 जिसका मतलब 12 हो जाएगा यहाँ पर 5 इनटू डियस्टेंट्स 13 आजाएगा प्लस 5 इनटू यहाँ जब आप करोगे तो यहाँ पर 25 में से 16 जाएगा 9 बचेगा मानने 3 हो जाएगा 3 अपान 13 इनटू डियस्टेंट्स कितना आजाएगा 5 आजाएगा प्लस में साइन इनवर 16 अपान में 65 होगा आपको करना क्या है इसको सिंप्लिफाई करके आप लोगों को कैसे सर्थ थोड़ा सा इकात दो लाइन और में कर देता हूं साइन इनवर 16 अपान 65 हो जाएगा प्लस 15 अपान में इनवर 16 अपान 65 हो जाएगा और थोड़ा सा साल्प कर देता हूं तो साइन इनवर हो जाएगा 8 पान 13 होता है और इनवर 16 अपान 65 होगा यहाँ पर अब आप लोग क्या करिएगा जो फार्मुला भी मैंने उपर एप्लाई किया था sin over x plus sin over y वाला न वही same formula आप यहाँ पर apply कर देंगे sin over x plus sin over y वाला और simplify करेंगे तो आपको जा करके वहाँ पर sin over 1 मिल जाएगा cut pit करके sin over 1 मिल जाएगा जब आपका sin over 1 मिल जाएगा तो वहाँ से आपका proof हो जाएगा कि yes हमारा equal है πाई बाई 2 के क्योंकि sin की value pi by 2 पर ही 1 होती है तो इस question को आप लोग solve करिएगा इसके बाद ठीके क्योंकि इसके बाद आपको वही same formula dear student से apply करना है तो I hope आप लोग कर लेंगे कोई problem नहीं होगी तो dear student जो question मैं आपको solve करा रहा हूँ यह question आपको समझ जरूर से जरूर आ रहे होंगे और इन सभी के सभी question को आप अपनी notes में भी note कर पा रहे होंगे लेकिन उसके पहले यह बहुत ही जरूरी है प्यारे बच्चों कि आप सभी के सभी लोग previous lectures को देख चुके हों previous lecture में जितने भी question हमने आपको solve कराएं हैं उनको आप लोग solve कर चुके हों कुछ task दिये थे जो derivation कराए थे उनको आप लोग कर लिए हों तभी यह जादा अच्छे से आपको बहतरीन तरीके से समझ में आएगा एक question और भी है जो मैं यहाँ पर आपको देने वाला हूं जिसको आप लोग solve करिएगा और बताईएगा आपका आया या नहीं आया question देखिएगा कहरा है हल कीजिए हल करना है आप लोगों को यहाँ पर क्या हल करना है देखिएगा एक question है छोटा सा इसमें आपको हल करके ना x की value को find करना इस तरह की question भी आपके exam में बहुत ही जादा पूछे जाते रहते हैं सो इस तरह का भी यह question होना यहाँ पर जरूरी है हल कीजिए हल कीजिए मैं hint दूँगा बाकी आपको करना होगा इसको देखिए तो क्या हल करना है हल करना है हमें हल करने का मतलब है कि यहाँ से आपको x की value को find करना होगा कैसे solve करेंगे आप लोग क्या method होगा इसको solve करके x की value को find करने का discuss करते हैं यह जो solve करने का जो तरीका है वो क्या होता है कि यह जो दो trigonometrical ratios means inverse trigonometric functions दे रहे हैं इनको आपस में change करने जैसे इसको हम लोग चाहें तो time number one upon x लिख सकते हैं अब आप इसको सोचिएगा कि time number क्या लिख सकते हैं पारस पर इक परिवर्तन मैंने बताया तक sign number का cost में कैसे conversion होता है तो यह भी time में बदल जाएगा इसको भी आपको time में बदलना होगा तब यहां पर time number x लगा करके तो जो time बच्चे का उसको इधर भीज़ करके तब इसको simplify करना होता है हिंट मैंने आपको दिया है साल्व आपको खुद से करना है और साल्व करके आपको मुझे बताना जरूर है कि आपका यह साल्व हो पा रहा है कि यह नहीं क्योंकि इस तरह की question भी मैं next lecture में आप लोगों के साथ discuss कर लूँगा आज की इस लेक्टर में मैं ज्यादा कुछ तरह नहीं कवर कर रहा हूं क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे हो सकता है भी तक फार्मुली को revise ना किये हो तो आज आपके लिए मौका है सभी के सभी बच्चे हमारे एक बार फार्मुली को revise कर लें रिवाइस करने के पस्चाथ इस लेक्चर से समाथ होने के तुरन बात आपको रात को 9 बजे तक मेरे पास आपके डाउट्स आज आने चाहिए बेडी मैथमेटिकल सेलुसन सर्च कर लिएगा इंस्टाग्राम पर मैं सभी के सभी डाउट्स आप लोगों के नेक्स लेक्च अब आपको देता हूं 9 बजे तक आप लोगों के जो भी डाउट्स होंगे मेरे पास सेंड कर दीजेगा नौब बजे तक जो डाउट्स आज आएंगे उनको कलेक्ट करके हम नेक्स लेक्चर में उसको आपको साल्ब करा सके तो ठीक है आज कि इस लेक्चर में बसतना ही त साथ तब तक अपना ख्याल रखिए आल वेस्ट